तो अगर आपका बजट सिक्सटी थाउजेंड है और अगर आप एक अच्छा सा Laptop लेना चाहते हैं तो ये Laptop एचपी की तरफ से आता है। और ये जो Laptop है हाल में ही लॉन्च हुआ है दिसंबर 2021 में और अभी मार्केट में ये अवेलेबल हो चुका है। तो अगर आप इस Laptop को लेना चाहते हैं तो इस Laptop को ले सकते हैं। तो इसी Laptop का आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे। ये Laptop मेरे पास आ चुका है। ये जो Laptop है अमेजोन की तरफ से आया है और चलिए इसको फटाफट से अनबॉक्स करके देख लेते हैं इसके फीचर्स और परफॉर्मेंस। ये रहा हमारा बॉक्स और इसका सील ब्रेक कर लेते हैं। और इस बॉक्स के अंदर है मेरा Laptop का बॉक्स। तो बॉक्स को निकाल लेते हैं बाहर। और ये बिलिंग इन्फॉर्मेशन का पेपर, इसको रख लेते हैं साइड में। और ये Laptop का बॉक्स ठीक ठाक क्वालिटी में भेजा है पैकिंग करके। अमेज़न का पैकिंग तो वैसे अच्छा रहता है, कोई भी प्रोडक्ट आप मंगवाएंगे तो अमेज़न का पैकिंग से आपको शिकायत नहीं होगा। बहुत सारा रैपर दे दिया है। तो Laptop को निकाल लेते हैं रैपर से बाहर। और ये हमारा आ गया बॉक्स। इस Laptop के बॉक्स पे कुछ इन्फॉर्मेशन मेंशन है और इसका जो एमआरपी लिखा हुआ है सत्तर हज़ार एक सौ इकहत्तर। और मेरे वीडियो में बने रहिए, ये मुझे कितने का पड़ा है एग्जैक्ट प्राइस मैं बता दूंगा आपको। और ये हमारा आ गया बॉक्स, इसका भी सील सील ब्रेक कर लेते हैं। इस Laptop को निकाल लेते हैं बाहर। और ये मेरा Laptop बाहर आ चुका है, कुछ अंडे के ट्रे जैसा पैकिंग में आया है। ये हो गया यूज़र मैनुअल, इसमें आपको प्रोडक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। और ये है Laptop का चार्जर। चार्जर जो कि पैंसठ वाट वाला चार्जर है। और ये पिन कुछ, ये पिन जो है इस तरह का आपको मिल जाएगा। और इसमें टाइप सी वाला चार्जर नहीं मिलता। और ये हो गया पावर कॉर्ड, काफ़ी अच्छा क्वालिटी का, क्वालिटी से आपको कोई शिकायत नहीं होगा। तो इसको रखते हैं साइड में। और इस Laptop को हम निकाल लेते हैं ट्रे के अंदर से। ये हमारा Laptop निकल कर बाहर आ चुका है कुछ इस तरह से।
बिल्ड क्वालिटी तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसको दबा के भी देख लेते हैं। हम्म, अच्छा है बिल्ड क्वालिटी, पहले के जैसा नहीं रहा। अब एचपी जो है अब बदल रहा है धीरे धीरे। पहले इसका बैंड हो जाता था नीचे तक, अब नहीं हो रहा। तो क्वालिटी में तो बहुत अंतर आया है पहले के लैपटॉप से। इस लैपटॉप के बैक साइड में आपको एयर वेंट्स मिल जाएगा और ओरिजिनल विंडोज़ का लोगो मिल जाएगा और ग्रिपिंग के लिए दो रबर ग्रिप्स मिल जाएगा, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। और इस लैपटॉप को आप जब फ्लैट सरफेस पे यूज करेंगे तो आपका ग्रिपिंग बना रहेगा, आपका लैपटॉप स्लिप नहीं होगा। इस लैपटॉप में आपको 45 वाट आवर का लिथियम आयन बैटरी मिल जाता है और ये बैटरी यहाँ पे लगा हुआ होता है। और अगर बैटरी बैकअप की बात करें तो इसमें आपको चार घंटे के आसपास का बैटरी बैकअप मिल जाएगा और इस बैटरी को आप निकाल नहीं सकते हैं, अगर आपको रिप्लेस करना है तो आपको सर्विस सेंटर ही जाना पड़ेगा। तो सबसे पहले इस लैपटॉप के वेट की बात करें तो वेट जो है इसका 1.75 kg है और इस लैपटॉप का थिकनेस जो है आपका 19 एम एम थिकनेस है। और इस लैपटॉप के अगर पोर्ट्स की बात करें तो पोर्ट्स में आपको एक लैन केबल मिल जाएगा आर जे फोर्टी फाइव वाला लगाने के लिए। और एच पी के अभी जितने भी लैपटॉप्स लॉन्च हुए थे पचास से साठ हज़ार के बीच, उसमें किसी भी लैपटॉप में आपको लैन पोर्ट लगाने के लिए नहीं मिलता था। तो इस लैपटॉप के लिए काफ़ी अच्छा है, इस लैपटॉप में आपको लैन पोर्ट मिल जाता है। एक आपको H D M I cable लगाने के लिए पोर्ट मिल जाएगा, एक U S B type C वाला पोर्ट मिल जाएगा जिससे कि आप फाइव जी बी पी एस तक फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दो आपको इस साइड एल ई डी इंडिकेटर मिल जाएगा, एक हेडफोन माइक्रोफोन कॉम्बो पोर्ट मिल जाएगा और लैपटॉप के इस साइड U S B type A वाला दो पोर्ट मिल जाएगा जिससे आप फाइव जी बी पी एस तक फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और एक आपको चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा एल ई डी इंडिकेटर के साथ। और अगर आपके पास कैमरा है तो काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसमें आपको full size micro S D card लगाने के लिए मिल जाएगा, जो कि अभी काफ़ी सारे लैपटॉप में छोटा वाला पोर्ट दे देता है, तो उससे आपको प्रॉब्लम हो सकता है। इसमें आपको full size micro S D card लगाने के लिए पोर्ट मिल जाएगा। और लैपटॉप की अगर ऊपर की साइड बात करें तो ऊपर आपको प्लास्टिक बिल्ड के साथ काफ़ी अच्छा सा फिनिशिंग मिल जाता है और ये नीचे की तरफ दबता भी नहीं है। और एक आपको चमकता हुआ एचपी का लोगो मिल जाएगा। इसमें आपको एच पी ट्रू विजन का वेबकैम मिल जाएगा जो कि 720 पिक्सल वाला है और साथ में आपको डुअल एरे माइक्रोफोन मिल जाएगा। इस लैपटॉप का display 15.6 inch full H D I P S panel वाला है और इसका ब्राइटनेस 250 नीट्स है। साथ में ये एंटी ग्लेयर कोटिंग के साथ आता है, तो अगर आप किसी भी लाइटिंग कंडीशन में आप इस लैपटॉप को यूज करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पे एक आपको एचपी का लोगो मिल जाएगा और नीचे की साइड आपको यहाँ पर फ्रंट फायरिंग स्पीकर मिल जाएगा, एक यहाँ पर स्पीकर और एक यहाँ पर स्पीकर। तो आपको साउंड काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, म्यूजिक और मूवीज़ देखने में आपको काफ़ी मज़ा आएगा। और पर्सनली मुझे फ्रंट फायरिंग स्पीकर्स ही पसंद है क्योंकि नीचे की साइड जो स्पीकर्स होता है डाउन फायरिंग स्पीकर्स, वो जब भी आप यूज करेंगे बेड पे तो आवाज़ ही नहीं आएगा। हाँ, अगर आप फ्लैट पे, फ्लैट सरफेस पे या फिर टेबल वगैरह पे आप यूज करेंगे तो काफ़ी अच्छा साउंड आएगा, बट ऐसे साउंड नहीं आता है अच्छा।
इस Laptop में आपको फुल साइज न्यूमेरिक कीपैड वाला कीबोर्ड मिल जाएगा। और यार इसमें फिर से मुझे एक निराशा हाथ लगा, इसमें बैकलिट कीबोर्ड नहीं मिलता है, तो जिससे आपका अगर नाइट में टाइपिंग वर्क रहता है तो आपको प्रॉब्लम होगा। इस Laptop का टच पैड जो है दो क्लिकेबल बटन के साथ आता है और इसका टच पैड जो है मल्टी जेस्चर को भी सपोर्ट करता है और इसका क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। मैंने इसको प्रेस करके भी देखा है बट ये प्रेस नहीं हुआ नीचे की तरफ। काफ़ी सारे Laptop में इस तरह होता है कि यहाँ पर प्रेस करने से, यहाँ पर प्रेस करने से थोड़ा बहुत आवाज़ भी करता है और नीचे दब जाता है। इस तरह से इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी अच्छा क्वालिटी का टच पैड है। यहाँ पर आपको कुछ स्टिकर्स देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको Microsoft Office Home and Student 2019 life time के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पर आपका प्रोसेसर का लोगो है। इसमें आपको Intel Core i five eleven generation वाला प्रोसेसर मिल जाएगा जो कि चार कोर आठ थ्रेड के साथ आता है। और इसमें बेस क्लॉक स्पीड 2.4 गीगाहर्ट्ज़ है और टर्बो बूस्ट में ये 4.2 गीगाहर्ट्ज़ तक जा सकता है। और इसमें आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिल जाता है जो कि इंटेल की ओर से आता है, इंटेल Iris Xe Graphics. इस Laptop में आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स नहीं मिलने वाला। तो चलिए अब बात करते हैं इस Laptop के रैम और स्टोरेज की। तो रैम जो है इसमें आठ जी बी का मिलने वाला है आपको बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ वाला। और इसमें सबसे ख़ास बात मुझे ये लगा कि इसमें डुअल चैनल रैम है, तो जिससे आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। और आप इस रैम को अपग्रेड भी कर सकते हैं, सोलह सोलह जी बी का दो स्टिक आप लगा सकते हैं, लेकिन आपको चार चार जी बी वाला जो ये दो स्टिक लगा हुआ है पहले से, इसको आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। इसमें आपको स्टोरेज के लिए पाँच सौ बारह जी बी का N V M E M dot two वाला स्टोरेज मिल जाएगा। इस Laptop में जो स्टोरेज के लिए ब्रांड यूज किया गया है वो इंटेल का एस एस डी है और इंटेल और सैमसंग काफ़ी अच्छा ब्रांड है, लीडिंग ब्रांड है एस एस डी में। इसके बाद ही डब्ल्यू डी का यूज़ किया, इन सभी कंपनियों का एस एस डी आता है।
पहले जितने भी एचपी के लैपटॉप्स आ रहे थे उसमें कायोक्सिया कंपनी का ही एसएसडी यूज किया जाता था, जिस वजह से परफॉर्मेंस जो है इतना अच्छा नहीं मिलता था। लेकिन इस बार मैं देख रहा हूँ कि इंटेल का एसएसडी इन्होंने यूज़ किया है Laptop में, तो काफ़ी अच्छा है। तो अब बात करते हैं इस Laptop के प्राइस की। तो प्राइस जो मुझे है फिफ्टी एट थाउजेंड पे करना पड़ा था जब मैंने अमेजोन से इसको ऑर्डर किया। गाइस, मेरा वीडियो देखते देखते आप लास्ट तक आ ही गए हो, तो मैं आप सभी से एक बात बोलना चाहता हूँ कि अभी मैं जितने भी प्रोडक्ट्स का रिव्यू और अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ वो मैं अपने पैसे से मंगवा कर कर रहा हूँ, तो जिस वजह से अपने इस भाई को सपोर्ट करने के लिए मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।